StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, study iq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज आपको जो कहानी सुनाने वाले हैं इसके बारे में आपने एक मूवी जरूर देखी होगी, gangajal। अजय देवगन की gangajal और उसका एक डायलॉग आंख दिखाने के ऊपर जो डायलॉग है ये आपने जरूर सुना होगा, मूवी जरूर देखी होगी। लेकिन इस मूवी की जो स्क्रिप्ट है, जिस कहानी से ये प्रभावित है मूवी, ये असलियत में जो इंसिडेंट हुआ था वो इस मूवी से पूरी तरह से विपरीत है। ये मान लिया जाए कि वो पूरी तरह से उससे उलट है। ऐसा हुआ था लेकिन वो किस ढंग से और किस तरह से हुआ था ये आज आपको बताने वाले हैं। असलियत उसकी क्या थी, सच्चाई क्या थी, वो बताने वाले हैं। 1980 में, 1980s में जब ये इंसिडेंट हुआ, देश ये सोच नहीं सकता था कि हमारी जो पुलिस है वो ऐसा कुछ कर सकती है। और ये इतना भयावह, इतना खतरनाक इंसिडेंट था, इतना खतरनाक एक ऑपरेशन Bihar पुलिस ने चलाया था, जिसके बाद पहली बार ऐसा देखा गया कि जो जनता थी वो पुलिस के पक्ष में खड़ी थी, जनता पुलिस के साथ में खड़ी थी। लेकिन ये मामला पूरा कोर्ट तक गया, सुप्रीम कोर्ट तक भी गया। और इसके बाद में कैसे ये सब पता चलने लगा लगातार कि Bhagalpur जो सेंट्रल जेल था उसमें आंख फूटे हुए कैदियों का आना शुरू होता है। उसके बाद में कैसे यहाँ पे ये जो मामला था वो एक वकील और एक पत्रकार की मदद से जनता के सामने, सबके सामने आया, सरकार के सामने आया। इसके बाद ये मामला पार्लियामेंट तक गया। इंदिरा गांधी ने इस पर क्या कहा था उस समय, तो ये सब कुछ आज आपको बताने वाले हैं। शुरुआत करते हैं। 1980 साल, ये 80 का दशक था, आ, साल 1979 और 1980। जगन्नाथ मिश्र जो थे वो मुख्यमंत्री थे Bihar के उस समय और कांग्रेस की सरकार थी। देश में भी हमारे पीएम जो थी इंदिरा गांधी थी। अब ये यहाँ पे Bihar की उस समय ये स्थिति थी, Bihar के Bhagalpur में गंगा नदी में के पास बसे हुए जो Bhagalpur है उसकी ये स्थिति थी कि क्राइम का जो रेट था वो इस तरह का था कि राह चलती लड़कियों के साथ में, सड़क चलती लड़कियों के साथ में Bhagalpur के अंदर बलात्कार हो जाते थे, रेप हो जाते थे। आए दिन अंधाधुंध मर्डर हो रहे थे, लोगों को मारा जा रहा था, लोग अपने घ-, घर से बाहर निकलना बंद कर दिया था लोगों ने। और किडनैपिंग जो थी वो इतनी ज़्यादा हो रही थी कि उसका कोई जो आंकड़ा था वो एक तरह से कहा जाए पार हो चुका था। मतलब ऐसे कई केसेस थे जो रिकॉर्ड में ही नहीं दर्ज है, इतनी ज़्यादा किडनैपिंग, मर्डर और रेप के केसेस वहां से आ रहे थे। अब यहाँ पे पुलिस ने कई सारी गिरफ्तारियां भी पुलिस लगातार क्योंकि कर ही रही थी और पुलिस के ऊपर दबाव भी बहुत ज़्यादा था। यहाँ पे बताया जाता है उस समय का जो क्राइम रेट था एक साल का 1980 में करीबन 89 मर्डर हुए थे, 89 मर्डर एक साल के अंदर हुए थे Bhagalpur के अंदर। Bhagalpur जैसे शहर के अंदर जो उतना ज़्यादा एक तरह से बहुत महानगर तरह का जो शहर नहीं है, लेकिन वहां पे 89 मर्डर्स हुए थे एक साल के अंदर।
अब साल 1979, इसी बीच Bhagalpur के नाथनगर में, नाथनगर इलाका है Bhagalpur का, वहां पे लोगों ने इतना ज्यादा क्राइम बढ़ गया कि अपने घरों से निकलना बंद कर दिया। जो टीचर्स थे, जो अध्यापक थे, वो अपने स्कूल नहीं जाते थे बच्चों को पढ़ाने, डर के मारे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे गैंग एक्टिव हो चुके थे जो आए दिन किडनैपिंग कर लेते थे, सरेआम दिन दहाड़े किडनैपिंग हो रही थी, लोगों को मारा जा रहा था, केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे। तो पुलिस ने यहाँ पे भारी मात्रा में लोगों को, जो क्रिमिनल थे, उनको गिरफ्तार भी किया। लेकिन अब इसी बीच क्या होता है कि Bhagalpur के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, एक वहाँ के बड़े कारोबारी थे, बड़ी फैमिली थी, उसके एक मेंबर, उसके एक सदस्य की किडनैपिंग हो जाती है। अब ये यहाँ से जब किडनैप होते हैं तो पटना से, राजधानी से प्रेशर आना शुरू हुआ। वहां से जब नेताओं का प्रेशर आया तो पुलिस और ज़्यादा दबाव में आ गई। तो पुलिस ने कई सारे इस बीच लोकल गैंग्स को पकड़ा भी। लेकिन फिर यहाँ एक खबर सामने आती है, एक दैनिक अखबार है वहाँ का, पटना का, Bihar का, वहाँ पे एक खबर छपती है कि Bhagalpur से सटे मुंगेर में आदिवासी समुदाय ने तंग आकर, ये पूरे जो क्राइम वहां पे चल रहा था उससे तंग आकर आठ डाकू जो वहां पे अटैक करने आए थे उनमें से दो को मार डाला, दो डाकुओं को उनकी हत्या कर दी और छह डाकुओं की आंखें फोड़ दी। ये जब केस वहां पे सामने आता है, और ये क्राइम से रिलेटेड पूरा केस था, क्राइम से, अपराध से इतना ज्यादा त्रस्त हो गए थे वो आदिवासी कि उन्होंने ये अब कानून अपने हाथ में लिया, ये कदम उठाया। बताया जाता है कि बढ़ते क्राइम को देख के उस समय Bhagalpur के अंदर एक धर्मशाला है, वहां पे कई सारे पुलिस वाले इकट्ठा हुए थे और इकट्ठा होने के बाद में यहाँ पे एक बातचीत पुलिस वालों के बीच में जो हुई उसके तहत एक ऑपरेशन प्लान किया गया और इस ऑपरेशन को नाम दिया गया operation gangajal. Operation gangajal ये जो पूरा प्लान था ये कुछ ऐसा करने वाले थे इसमें कि जो पहले कभी नहीं हुआ था, और शायद ही उसके बाद, इस ऑपरेशन के बाद जब ये चीजें आउट हुई हैं, शायद ये देश में कभी इसके बाद हुआ हो। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अपने एपिसोड में आपको बता दें कि अगर आप जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और आईएएस बनना आपका लक्ष्य है, आप चाहते हैं इस एग्जाम को क्रैक करना और आईएएस बनना, यहाँ पे भारत का best affordable education platform study IQ आपके लिए लेकर आया है एक programme P two I, prelims to interviews programme का नाम है और यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। आपको बहुत सारी यहाँ पे सहूलियतें मिल जाती हैं और साथ ही यहाँ पे आपको दो बैचेज मिल जाते हैं। अपने टाइम के, अपनी सहूलियत के हिसाब से आप इन दोनों बैचेज में से एक बैच चूज कर सकते हैं। और नीचे जो आपको कोड दिख रहा होगा वीजे लाइव, इस कोड को लगाते ही यहाँ पे आपको जो पैंसठ हज़ार का कोर्स है वो तीस हज़ार रुपये में मिल जाता है। सिक्सटी फाइव थाउजेंड का कोर्स आपको twenty nine thousand nine hundred ninety nine में यहाँ पे मिल जाता है। इस कोड को लगाते ही आप एक बड़ा डिस्काउंट तो लेंगे ही, लेकिन आप अपनी जो तैयारी है उसको बहुत मजबूत बनाएंगे। तो जल्दी से जल्दी इस कोर्स को लीजिए, इस कोड को लगाइए और अपनी तैयारी को मजबूत करिए। धन्यवाद। तो आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड में। Operation gangajal यहाँ पे अब जब प्लान हो चुका था, इसके बाद 25 अक्टूबर 1979 की तारीख बताई जाती है जब पहली बार ऐसा एक इंसिडेंट सामने आया। 25 अक्टूबर 1979 को एक Bhagalpur का ही लोकल क्रिमिनल था अर्जुन गोस्वामी नाम का। अर्जुन गोस्वामी को Bhagalpur के उसके शाहकुंड इलाके में जो उसका घर था, पुलिस वहां से उठा लेती है, वहां से पुलिस उसको उठा के लाती है, पकड़ती है और इसके बाद में उसको थाने में लाया जाता है। और उसी दिन थाने में सुबह कुछ औजार लाए जाते हैं। कुछ ऐसे औजार थे वो जिनमें नेल कटर तरह की एक लंबी सी चीज़ थी, जो नाई की दुकान पर लोग नेल कटर से जो नाई नाखून खींचता है, उस तरह का एक धारदार औजार था। इसके अलावा एक मोटी लंबी सी सुई, एक कील जैसी, जिसको सूजा भी कहा जाता है, जो ये जो दरियां होती हैं, जो बोरियां होती हैं, उनको सिलने के काम में आती है। तो जो सूजा होता है लंबा सा और ये सुई टाइप का नुकीला, वो वहां पे लाया जाता है। और इसी के साथ में प्योर जो एसिड होता है, प्योर फॉर्म का एकदम जो एसिड था, वो वहां पे लाया गया थाने के अंदर। इस एसिड को ये जो पुलिस वाले थे gangajal कहते थे। अब यहां से इसी दिन रात में अर्जुन गोस्वामी को थाने के अंदर दो पुलिस वाले उसके सेल के अंदर जाके, जहां पे वो कैद था, वहां पे उसके जाके उसको जमीन पे लिटाते हैं, उसके हाथ पकड़ते हैं। दो पुलिस वालों ने उसके पैर पकड़े और इसके बाद एक पुलिस वाला आता है और ये जो सूजा था, ये जो कील जैसा लंबा सा, Bihar में उसको किसी और नाम से बुलाया जाता है इस औजार को, तो इसको लेके उसकी आंख में डाल देते हैं। जो कैदी था उसकी आंख यहाँ पे फोड़ दी जाती है इससे। और इसके बाद में बताया जाता है कि एक सिरिंज के अंदर तेजाब को भर के, उस एसिड को भर के उसकी आंखों में वो सिरिंज से एसिड डाल दिया जाता है। इस तरह से उसकी जो आंखें थी वो पूरी तरह से फोड़ दी गई। और ये बताया जाता है कि ये पहला मामला था इस तरह का जो पहली बार जब ये हुआ है, 25 अक्टूबर 1979। इसी के बाद इसी महीने में अक्टूबर 1979 में Bhagalpur के नवगछिया थाने में कुछ क्रिमिनल्स को पुलिस लाती है, कुछ वहां के जो अपराधी थे उन लोगों को गिरफ्तार किया जाता है। इसके बाद जब ये अपराधी आते हैं थाने के अंदर तो सुबह इनको लाया जाता है, रात को इसी तरह से इनकी भी आंखें जो थी वो पकड़ के इन कैदियों की आंखें फोड़ दी गई, सेम इसी तरह से। और इसके बाद में ये बताते हैं जो ये कैदी हैं, बाद में जब इनके बयान सामने आए तब इन कैदियों ने ये बताया है जिनकी आंखें फूटी हुई थी, इन्होंने बताया है कि पुलिस वाले ऐसा करने के बाद में बार बार पूछते थे कि दिख तो नहीं रहा है, दिखाई तो नहीं दे रहा है, कंफर्म करते थे। और अगर ऐसा लगता था कि किसी को दिखाई दे रहा है तो उसकी आंखों में दोबारा से एसिड डाला जाता था, दोबारा से तेजाब डाल के उसकी आंखों को फोड़ दिया जाता था। अगले दिन सुबह पुलिस वाले इन कैदियों को हॉस्पिटल भी फिर ये लेके जाते थे, हॉस्पिटल लेके जाते थे, वहां पे इनकी पट्टी आंखों की कराई जाती थी। लेकिन डर इस तरह का था इन कैदियों के मन में जब ये इनके साथ जो चीज़ हुई थी कि किसी को बता नहीं सकते थे कि इनके साथ रात में हुआ क्या है। अगले दिन सुबह इनको हॉस्पिटल ले जाकर पट्टी कराई जाती थी, इसके बाद बाकी जो प्रोसेस था, कार्रवाई थी, वो चलती थी। इस operation gangajal के चलते एक और क्रिमिनल था, 20 साल का उमेश यादव। उमेश यादव को वो अपने घर वालों के साथ में जब वापस आ रहा था कहीं से अपने रिश्तेदार के यहाँ से, वहां से बीच सड़क से पुलिस उसको उठा लेती है और इसके बाद में उमेश यादव के साथ भी सेम यही चीज़ की जाती है। उसे ले जाया जाता है अमरपुर थाने और अमरपुर थाने में ले जाके उसको रात में उसको जो तेजाब था उसकी आंखों में डाला जाता है, सूजे से उसकी आंखें फोड़ी जाती हैं और ये सब लगातार फिर चलता है। करीबन ये बताया जाता है कि फिर ये सिलसिला चला और इसके बाद कई सारे ऐसे कैदियों के साथ में यही चीज़ की गई। Bhagalpur से क्राइम मिटाने का Bhagalpur पुलिस का, Bihar पुलिस का ये एक अलग तरीका था, ये कहा जाए कि बहुत भयानक तरीका था ये दरअसल। लेकिन कहा जाता है कि Bhagalpur को पवित्र करने के लिए ये चीज़ की जा रही थी और ये operation gangajal चलाया जा रहा था। उस समय Bhagalpur के जो एसएसपी थे उनका नाम था वीडी राम। वीडी राम ये एसएसपी एसएसपी थे 1973 बैच के आईपीएस अफसर। अब यहाँ पे ये सिलसिला चलता है, जब जब ऐसे क्रिमिनल्स मिलते हैं जो नामजद थे उन लोगों को पकड़ के लाया जाता था, उसके बाद उनकी सूजे से आंखें फोड़कर तेजाब डाला जाता था और इसके बाद बाकी जो कानूनी कार्रवाई, कोर्ट में ले जाना, पेशी कराना, ये सब चलता था। इन क्रिमिनल्स के नाम, जो कुछ नाम जो हम आपको बताते हैं वो लुक, लुक्की महतो, भोला चौधरी, अर्जुन गोस्वामी, काशी मंडल, लखनपाल मंडल और बलजीत सिंह और ऐसे कई सारे कैदी थे जिनके साथ में ये पूरा इंसिडेंट हुआ, जिनको पकड़ा गया, उनकी आंखें फोड़ दी गई। लेकिन ये सब जो चल रहा था लगातार, इसके लिए बताया जाता है कि जब ये शुरुआत में स्टार्ट हुआ, जब ये चीज़ें हुई और ये कैदी जब पट्टी के बाद, पट्टी करवाने के बाद इनकी हॉस्पिटल से इनको जब जेल भेजा जाता था, तो वहां पे जो जेलर थे Bhagalpur सेंट्रल जेल के, उन लोग उन्होंने जब ये चीज़ देखी कि अचानक से कैदी ऐसे आना शुरू हुए जिनकी आंखें अभी फोड़ी गई हैं, ऐसा लग रहा है कि ये फूटी हुई आंखें, तो आई जो Bhagalpur के सुपरिटेंडेंट थे उस थाने के, आ, जेल के, तो जेलर ने वहां पे आईजी को खत भी लिखा, लेटर भी लिखा, इसके बारे में बताया, इन कैदियों से भी पूछा कि ऐसा क्या है, क्यों फूटी हुई आंखें तुम लोगों की, अभी ज़्यादातर सारे ऐसे आ रहे हैं। आईजी को यहाँ पे लेटर भी लिखा, कैदियों से भी पूछा, लेकिन इस पे कोई भी कार्रवाई, कोई भी सुनवाई नहीं हुई, कोई रिस्पॉन्स सामने से आया नहीं। ये सब चीज़ें अब चलती हैं लगातार। फरवरी 1980 में, ये अब अगला साल क्योंकि 1980 आ चुका था, फरवरी 1980 में एक कोर्ट में पेशी के दौरान, कोर्ट में पेशी के लिए ऐसे ही दो कैदी गए हुए थे जिनकी आंखें फूटी हुई थी। तो वहां पे कोर्ट के अंदर एक वकील थे राम कुमार मिश्रा। राम कुमार मिश्रा ने कोर्ट में यह देखा कि दो ऐसे कैदी आए हुए हैं जिनकी आंखें फूटी हैं और ये फोड़ी गई हैं क्योंकि ये इनकी पट्टी हो रही है और इनमें से बताया जाता है कि खून निकल रहा था हल्का हल्का सा। तो अब यहाँ पे जब ये देखते हैं तो इनको बाकी और भी इस तरह कैदी जब दिखना चालू हुए कोर्ट के अंदर कि जो कैदी आ रहा है उसकी आंखें कैसे फूटी हैं, तो यहाँ पे इन्होंने जांच करना शुरू की इसकी, अलग अलग पुलिस स्टेशन में गए, थानों में गए, अपने सोर्सेज से पता कराया। और इसके बाद मई 1980 में जब ये सब इनको पता चला, इन, इनको पूरी चीज़ क्लियर हुई कि इस तरह का कुछ यहाँ पे चल रहा है, तो बताया जाता है कि मई 1980 में राम कुमार मिश्रा ने सुप्रीम कोर्ट को एक लेटर भी लिखा था इसके लिए। अब यहाँ से करीबन 11 महीने तक ये सिलसिला करीबन चल रहा था। जुलाई 1980 आ चुका था। जुलाई 1980 तक के आंकड़े बताए जाते हैं कि करीबन 33 ऐसे कैदी थे, 33 ऐसे कैदी थे जिनकी आंखें इस तरह से फोड़ दी गई थी और उनके साथ में उनकी आंखों में तेजाब डाल दिया गया था। तो अब करीबन 33 ऐसे कैदी यहाँ पे हो चुके थे जिनकी आंखें फोड़ दी गई थी इन 11 महीने के बीच में, ये अक्टूबर 1979 से लेके जुलाई 1980 तक। यहाँ पे अब होता क्या है, इसकी बात ये जो पूरी केस था ये पता था उन वकील साहब को भी जो राम कुमार मिश्रा थे, लेकिन इसके बाद में अब यहाँ पे हुआ क्या कि नवंबर 1980 में इंडियन एक्सप्रेस के एक पटना के संवाददाता हुआ करते थे अरुण सिन्हा। अरुण सिन्हा को कहीं से ये पता चलता है उनके सोर्स से कि ऐसा कुछ हो रहा है Bhagalpur के अंदर, जेल के अंदर ऐसा कुछ हो रहा है और थाने में लोगों को लाके उनकी आंखें फोड़ी जा रही हैं। तो अब इनको जब ये पता चलता है, इन्होंने पता करना इसके बारे में और अपनी छानबीन पे शुरू की और छानबीन के तहत जो पटना के उस समय के जो आईजी आईजी जो प्रिजन हुआ करते थे, जेल के जो आईजी हुआ करते थे, उनके साथ में इन्हें बातचीत की। आईजी ने इन्हें कोई भी इसके बारे में जानकारी देने से मना कर दिया। इन्होंने इसके बाद और ज़्यादा पता करना शुरू किया। तो इसके तहत इनकी मुलाकात होती है उसी जेल के, Bhagalpur के सेंट्रल जेल के सुपरिंटेंडेंट से, बच्चूलाल दास। अब बच्चूलाल दास जो यहाँ थे, ये वही सुपरिंटेंडेंट जो जिन्होंने पहले आईजी को खत भी लिखा था, लेटर भी लिखा था कि इस तरह के कैदी यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं जेल में जो आ रहे हैं। तो अब यहाँ पे हुआ क्या कि जब अरुण सिन्हा एक पत्रकार, एक सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, इससे ये जो जेल के सुपरिंटेंडेंट थे बच्चूलाल दास, उनसे जब ये मिलते हैं तो यहाँ पे इन्होंने इनसे पूछना चालू किया कि ऐसा कुछ हो रहा है क्या जो आपके जेल में जो कैदी आ रहे हैं उनकी आंखें फूटी हुई हैं। तो इस शुरुआत में बताया जाता है कि बच्चूलाल दास ने ये जो जर्नलिस्ट थे इनको कुछ बताने से ये बहुत ज़्यादा हिचक रहे थे, क्योंकि ऐसा मामला था कि वो बताना चाहते हैं लेकिन वो भरोसा नहीं कर पा रहे थे कि इन्हें बताया भी जाए कि नहीं। लेकिन फिर जब उन्होंने अरुण सिन्हा की रिपोर्टिंग वगैरह देखी, उनके पहले पुराने काम देखे, तो इसके बाद उन्होंने अपनी जो पूरी जो उन्हें चीज़ें बतानी थी वो बताना शुरू की। इसके बाद जो सुपरिंटेंडेंट दास थे उन्होंने ये बताया कि पुलिस वाले करते क्या हैं कि इन कैदियों को जब लाया जाता है इसके बाद इनके हाथ पैर बांध दिए जाते हैं और हाथ पैर को कसकर पकड़ लिया जाता है। दो पुलिस वाले इनके हाथ पकड़ते हैं, दो इनके पैर पकड़ते हैं और एक इनके ऊपर बैठकर वो जो सूजा होता है उसको इनकी आंखों में डाल के आंख फोड़ देता है। और इसके बाद एक तथाकथित डॉक्टर आता है, एक डॉक्टर साहब ऐसे हैं जो आते हैं, इसके बाद बुलाए जाते हैं और इसके बाद वो डॉक्टर क्या करते हैं कि ये देखने के लिए, कंफर्म करने के लिए कि आंखें फूटी हैं कि नहीं, तो वो उसमें तेज़ाब डाल देते हैं। कभी-कभी ये तेज़ाब सिरिंज से डाला जाता है और कभी-कभी डायरेक्ट जो बोतल होती है उसी से डाल दिया जाता है। इससे जो आस, आँख का आसपास का एरिया है वो भी कभी-कभी जल जाता है।
तो ये सब चीज़ें सामने आती हैं। इसके बाद इन्होंने एक ये भी घटना बताई कि एक बार ऐसा भी हुआ था जेल के अंदर, ये जो पता चला है यहाँ से कि सात अंधे किए हुए कैदी एक कमरे में एक अपने जेल के उस वार्ड में पड़े हुए थे, जेल में पड़े हुए थे। तो इन सात कैदियों में जब ये लेटे हुए थे वहाँ पे वार्ड, जेल के अंदर, तो ये डॉक्टर साहब एक दिन फिर से आते हैं और इसके बाद इनसे पूछते हैं बड़ी मीठी आवाज़ में कि आप लोगों को दिख रहा है या नहीं, कुछ दिख रहा है या नहीं, मतलब इस तरह कंफर्म करते हैं। और जब ये कैदी, इन सात में से दो कैदी ऐसे थे जो कहते हैं कि हाँ थोड़ा थोड़ा दिखना चालू हुआ है, दोबारा से कुछ ना कुछ रोशनी तो आ रही है, उनको लगा कि ये कुछ मदद करने के लिए आए हैं, डॉक्टर है। लेकिन इसके बाद ये डॉक्टर ये सुनते ही जब दो कैदियों ने बोला कि हमें थोड़ा थोड़ा दिखना शुरू हुआ है, तो ये वापस उस कमरे से बाहर निकल जाते हैं और बाद में एसिड की एक बोतल फिर से लेकर आते हैं। उन दोनों कैदियों को अलग से लिटाया जाता है एक एक करके और उनकी आंखों में फिर से दोबारा से तेजाब डाल दिया जाता है। ये जब कहानी पूरी सामने आई तो अरुण सिन्हा ने इसके बाद डायरेक्ट जो Bhagalpur के जो पुलिस अधिकारी थे उनसे संपर्क किया, उन लोगों से पूछा। तो पुलिस अधिकारियों ने यहाँ पे अपनी सफाई दी और सफाई इस तरह की दी जिसमें उन्होंने साफ तौर पे मना भी नहीं किया था कि नहीं ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। उनका कहना था कि ये जो है ये पुलिस नहीं कर रही है, ये वहाँ की आम जनता कर रही है Bhagalpur की, क्योंकि ये जो क्रिमिनल है इनसे वो त्रस्त है और आम जनता जो है वो ये सारी चीज़ें कर रही है। अरुण सिन्हा ने इसके बाद पटना लौटकर अपनी एक रिपोर्ट पेश की और इस रिपोर्ट में उन्होंने ये जो पूरी अपनी रिपोर्ट बनाई थी, फाइल की थी, ये उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस में छपवाई। इंडियन एक्सप्रेस में उनका आर्टिकल छपता है 22 नवंबर 1980 को और इस जो जो आर्टिकल जो छपा था इसका टाइटल था eyes punctured twice to ensure blindness. आंखों को दो बार फोड़ा गया, तेजाब डाला गया, ये पुख्ता करने के लिए कि ये अंधे हो चुके हैं जो कैदी हैं। इस टाइटल के साथ जब ये खबर छपी, यहाँ पे ये बहुत बड़ा इशू बन चुका था, पूरे अब ये मीडिया के अंदर आ गया था, दिल्ली तक ये बात पहुंच चुकी थी। और इसके बाद आरोप यहाँ पे ये भी लगाए गए थे कि जो सीएम थे उस समय के, जगन्नाथ मिश्रा Bihar के, इनके मंत्रिमंडल के भी एक मंत्री ऐसे थे जिनको ये सब चीज़ें पता थी और इसके बाद भी लेकिन इस चीज़ को चलने दिया गया, ये रोका नहीं गया। अब यहाँ पे जब ये बात सार्वजनिक होती है, ये सब बातें सामने आती हैं, तो मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा का खुद का और डीआईजी का स्टेटमेंट सामने आता है। इन लोगों ने जिम्मेदार ठहराया उस समय के जो आम जनता थी उनको कि आम जनता ने ये सब किया हुआ है। इन्होंने ये बताया मुख्यमंत्री ने और डीआईजी ने, डीजीपी ने कि जो आम जनता है वो आके घुसी है जेल के अंदर, उसने जाके इनकी आंखें फोड़ी हैं। लेकिन ये ऐसी चीज़ थी कि जिसपे विश्वास करना, एक आप सोच के देखिए कि पुलिस वहाँ पे मौजूद है और सिविलियंस आते हैं, आम जनता आती है, कैदियों के पास अलग अलग जाती, क्योंकि तैंतीस कैदी थे, कोई एक दो कैदी नहीं थे कि लोगों ने उनको पकड़ के इस तरह की चीज़ की हो। तो तैंतीस ऐसे कैदी हैं और ऐसा पॉसिबल नहीं है कि जेल के अंदर घुस के जो आम आदमी है वो जाके आंखें भी फोड़ दे इस तरह से, फिर तेज़ाब भी डाल दे।
तो अब नवंबर 1980 के बाद ये चीज़ें जो थी ना, ये केस जो था वो जनता के सामने आने लगा था। अब ये केस जो था दिल्ली तक पहुंच चुका था और दिल्ली के बाद ये सरकार तक भी इस पे सवाल उठने लगे थे सरकार के ऊपर। तो अब ये जो कैदी थे इनमें से इसी बीच में क्या होता है कि एक कैदी था जो बलजीत सिंह, उसके परिवार वाले उसको वहां से जमानत दिलवा लेते हैं जेल से और इसके बाद उसको दिल्ली लेकर आते हैं। दिल्ली में एम्स में उनका इलाज जो था वो चल रहा था। एम्स में इलाज के चलते यहाँ पे अब वकील भी किया गया क्योंकि दिल्ली आ गए थे, तो उसके बाद ये केस भी उन्होंने दर्ज किया फैमिली ने। इलाज के चलते यहाँ पे जो रिपोर्ट थी, जो डॉक्टर जो इलाज कर रहे थे उन्होंने जो रिपोर्ट बताई उसमें साफ तौर पर साबित होता है कि आया उसमें कि जो आँख फोड़ी गई है वो तेज़ाब से फोड़ी गई है, तेज़ाब आँख के अंदर डाला गया। और इसी के बाद जब क्योंकि बलजीत सिंह यहाँ पे बाहर निकल कर आए थे, उसके बाद उनका इलाज वगैरह चल रहा था एम्स में, वकील भी उन्होंने किया था, केस भी किया था। तो यहाँ पे इसके बाद बाकी और भी करीबन बताया जाता है ऐसे कि ग्यारह ऐसे कैदी थे जो यहाँ पे बाहर निकल कर आते हैं एम्स में, उनका भी इलाज चला। और इसके बाद इन ग्यारह के ग्यारह की जो रिपोर्ट थी उसमें यही मामला था कि तेज़ाब डालकर आंख फोड़ी गई। अब ये मामला तेज़ हुआ, मीडिया में भी आया और इसके बाद में ये मामला संसद पहुंचता है। संसद में जब ये मामला गया तो सरकार ने अपना पल्ला झाड़ने के लिए ये कह दिया था, पहले में शुरुआत में जो बातचीत हुई थी संसद के अंदर उसमें यह बताया था कि ये एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण मामला है और इसके बाद जो राज्य सरकार है वो इसमें जिम्मेदार है, क्योंकि ये जो कार्य क्षेत्र है वो राज्य सरकार का है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें ज़्यादा कुछ ऐसा कर नहीं सकती अभी, और राज्य सरकार को इस पर विचार करना चाहिए क्योंकि ये विधानसभा का विषय है, ये संसद का विषय नहीं है। शुरुआत में ये बात इस केस के ऊपर कही गई थी। इसके साथ ही प्रधानमंत्री जो थी हमारी इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी ने उस समय अपना एक बहुत बड़ा उनका एक बयान सामने जो आया था इस केस के ऊपर वो ये था कि उन्होंने एक बहुत ही अपना दुखी होते हुए एक बयान दिया था, गहरा दुख इस पर प्रकट किया था। उन्होंने कहा था कि हमारे देश में हमारे ही लोग एक दूसरे को इस तरह से एक दूसरे के साथ में कुछ चीज़ ऐसी कर सकते हैं, ये सोचने लायक भी नहीं है, और आज भी, आज के युग में भी ऐसी चीज़ होती है, ये सोचा नहीं जा सकता, मैं उस पर यकीन नहीं कर पा रही हूँ। तो ये इंदिरा गांधी का बयान आया। अब इसके बाद क्योंकि केंद्र सरकार से भी Bihar सरकार के ऊपर दबाव पड़ रहा था, तो Bihar सरकार ने ये दिखाने के लिए कि वो कुछ कर रहे हैं इस पूरे केस के ऊपर, कुछ ऐसा किया था कि जो बहुत ही ज़्यादा कष्टदायी है सुनने में, और ऐसा है कि मतलब ऐसा कोई कैसे, ये प्रोसेस कैसे हो सकता है। इन्होंने ऐसा कुछ किया था कि पुलिस अधिकारियों को जो इसमें शामिल थे उनको सस्पेक्ट बनाया, उसके बाद में जो अंधे कर दिए गए कैदी थे उन तैंतीस कैदियों के सामने इन पुलिस वालों को खड़ा कर दिया और उन कैदियों से ये कहा गया, उन अंधे कैदियों से, कि अब आप पहचान के बताइए कि ये यही पुलिस वाले हैं जिन्होंने आपको अंधा किया है। मतलब ये एक पूरा ऐसा इंसिडेंट है जो अपने आप में सवाल खड़ा करता है कि आखिर ये क्या था, क्या उन लोगों की भावनाओं के साथ खेला जा रहा था या क्या कोई मजाक किया जा रहा था, क्या बस एक फॉर्मेलिटी की जा रही थी पूछने की। तो ये चीज़ यहाँ पे होती है, Bihar सरकार ने अब ये चीज़ कराई। इसके बाद ही एक्शन लेते हुए पंद्रह पुलिसकर्मियों को यहाँ पे निलंबित किया जाता है। लेकिन आप ये देखिए कि तीन महीने बाद ही इन पंद्रह में से कई सारे ऐसे पुलिस वाले थे जिनके ये मतलब पूरा ये जो आदेश था निलंबित करने का, ये वापस ले लिया गया। बताया जाता है कि उनकी सैलरी उनको वापस मिलना शुरू हो गई पुलिस वालों को। इसके बाद कुछ वरिष्ठ अधिकारी जो थे, सीनियर ऑफिसर्स थे, उनके ट्रांसफर कराए गए। जो उस समय के एसएसपी थे Bhagalpur शहर के, उनको रांची का एसपी बना के भेज दिया गया। इस पूरी इन्वेस्टिगेशन में Bhagalpur की जो पूरी जनता थी, एक ये चीज़ आप सुनिए कि बहुत ज़्यादा अलग जो सामने आई थी निकल के, क्योंकि ऐसा जब केस होता है तो जनता भी जो होती है वो अगेंस्ट में आके खड़ी हो जाती है पुलिस के। लेकिन ये अकेला ऐसा केस है भारत का शायद, जिसमें जब पुलिस ने ऐसी इन्वेस्ट ऐसा कुछ किया और इसके बाद जब ये इन्वेस्टिगेशन चल रही थी पुलिस के खिलाफ, तो जनता जो थी Bhagalpur की, उसने जुलूस निकालना शुरू कर दिए, रैलियां निकालना शुरू कर दी, सड़कों पे आ गई और पुलिस के फेवर में आके खड़े हो गए थे लोग। लोगों का कहना था कि करने से ये जो operation gangajal चलाया गया है, क्योंकि तब तक तो किसी को पता नहीं था, बाद में अब जब आउट हो गया तो सबको पता चल गया था इसके बारे में। तो जनता का ये कहना था कि ये जो हुआ है ये बहुत अच्छा हुआ है और क्राइम इससे Bhagalpur के अंदर कम हुआ है, क्योंकि हम लोग क्राइम से त्रस्त हो गए थे, तो इससे लोगों के अंदर डर बैठा है और ये अच्छा हुआ है। और उस समय ये नारे लगाए गए थे, पुलिस जनता भाई भाई, ये नारे भी उस समय Bhagalpur में लगते थे। इसी के साथ सरकार ने यहाँ पे एक और चीज़ जो की वो ये थी कि जेल सुपरिटेंडेंट जो थे बच्चूलाल दास, जिन्होंने बहादुरी दिखाते हुए उस जर्नलिस्ट को, अरुण सिन्हा को, पूरा अपना एक अपना स्टेप आगे लिया था, उसके बाद ये बताया, जिसके बाद ये पूरा मामला बाहर आया है। तो जेल सुपरिटेंडेंट दास को यहाँ पे सरकार ने निलंबित कर दिया। इन्हें निलंबित इसलिए किया गया, इनके ऊपर ये आरोप लगाए गए कि उन्होंने प्रशासन को रिपोर्ट ना देते हुए, ये बताते, ये ना बताते हुए अखबारों में अपना वर्जन दिया। अखबार में ये बताया, एक जर्नलिस्ट को ये बताया इस पूरे इंसिडेंट के बारे में कि अंदर इस तरह से किया जा रहा है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे लगातार चलती हैं। लेकिन इन तैंतीस कैदियों को, ये जो इसके विक्टिम थे, इन कैदियों को बाद में सरकार ने जब ये मामला बड़ा हो गया तो बाद में मुआवजा दिया। मुआवजा के तौर पे पंद्रह हजार रुपये प्रति कैदी को दिए गए। उसके बाद में इनको एक पेंशन दी गई पाँच सौ रुपये महीने की। जो कैदी जिन जो विक्टिम है इसके, ये बताते हैं बाद में कि पाँच सौ रुपये की जो पेंशन थी वो बाद में साढ़े सात सौ भी कर दी गई। लेकिन ये जो साढ़े सात सौ रुपये हैं ये तीन तीन चार चार महीनों में एक बार आते हैं और इस तरह से ये जो सिलसिला है ये लगातार अभी तक ऐसे ही चल रहा है। ये जो पूरा ऑपरेशन था, ankhfodwa kand के नाम से इसको जाना जाता है, operation gangajal को, और Bhagalpur का ankhfodwa kand के नाम से आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा चर्चित भी है ये, इसके बारे में आपको पूरी रिपोर्ट्स मिल जाएंगी। लेकिन उस समय इस कांड के चलते जो एसएसपी थे वहाँ पे, वीडी राम, करीबन नौ महीने ये Bhagalpur के उस समय एसपी रहे हैं और इनके ऊपर आरोप भी इसके बाद जब ये चीज़ आउट हुई है, पूरा ये केस सामने आया है मीडिया में देश के, तो इनके ऊपर आरोप भी बहुत सारे लगे कि इनके चलते ही ये, इनके कार्यकाल के दौरान ही ये सब पूरा कांड हुआ है, इनका उसमें नाम सामने आया। लेकिन बाद में इन्होंने कहा भी, वीडी राम ने ये बताया कि मेरे आने से पहले ही बारह ऐसे कैदी थे जिनकी आंखें फोड़ दी गई थी, उनके साथ ये हो चुका था, मैंने रोकने की भी कोशिश की। तो ये सब उन्होंने कहा, लेकिन आरोप जो थे वो लगातार लगते गए। बाद में ये जो वीडी राम थे ये रिटायर हुए झारखंड के डीजीपी के पद से, और इसके बाद में रिटायर होने के बाद इन्होंने बीजेपी को ज्वाइन किया और फिलहाल में जीते भी उसके बाद चुनाव, और फिलहाल अभी लोकसभा सांसद हैं, लोकसभा सांसद बने आपके झारखंड के पलामू सीट से। तो ये जो इनका सफ़र था वो Bhagalpur के एसएसपी से लेके भाजपा के लोकसभा सांसद तक का था। लेकिन जो विक्टिम थे, जो कैदी थे जिनकी आंखें फोड़ दी गई सूजे से, उसके बाद में तेजाब डाल के ankhfodwa kand के चलते, operation gangajal के चलते, इन कैदियों में से, इन तैंतीस कैदियों में से अभी अठारह कैदी ऐसे हैं जो जिंदा हैं और उनका जो जीवन है वो सात सौ पचास रुपए के उसी मासिक पेंशन के ऊपर चल रहा है। एक समय था जब जो Bhagalpur था वो अपनी तुषार सिल्क और अपने बुनकरों के लिए, अपने वीवर्स के लिए जो बुनते हैं उनके लिए फेमस था, अभी भी फेमस है। लेकिन Bhagalpur का नाम बहुत ज़्यादा सुर्खियों में देश में तब भी बना जब ये नाइनटीन एट्टी में ankhfodwa kand हुआ, operation gangajal हुआ। और इसके बाद में एक और जो दाग लगा बड़ा वो ये था कि नाइनटीन एट्टी नाइन में जब Bhagalpur के दंगे हुए, पुलिस का कहना था इस पूरे केस में कि ये जो कैदी हैं इनके ऊपर कोई भी नरमी दिखाने की, कोई भी दया दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही बड़े क्रिमिनल्स हैं, इन्होंने रेप किए हैं, मर्डर किए हैं, किडनैपिंग की है। ये सब पुलिस का बयान था। बताया ये जाता है कि उसमें कई सारे ऐसे कैदी थे जो क्रिमिनल थे और कई ऐसे लोग थे जो निर्दोष थे। तो ये चीज़ें बताई जाती हैं। इसके बाद ये बताया जाता है कि पुलिस ने अपने प्रमोशंस के लिए, क्राइम ये दिखाने के लिए सरकार को, जनता को कि हम लोग कुछ काम कर रहे हैं, उसके लिए यहाँ पे इनको इस तरह से पकड़ा था। उसके बाद सरकार को ये दिखाने के लिए, प्रमोशन के लिए ये सब चीज़ें की थी। तमाम सारे आरोप लगते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल जो इसमें खड़ा होता है वो ये है कि क्या कानून अपने हाथ में लेकर इस तरह से किसी कैदी की आंख फोड़ देना, उसमें तेजाब डाल देना, क्या ये सही है? ये आप लोग बताइए कमेंट्स में, क्योंकि आप लोगों का जो व्यू पॉइंट है इस पे आना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि ये ऐसा केस है जिसमें खुद जनता जो उस समय की Bhagalpur की थी उसका ये कहना था कि ये जो किया है पुलिस ने वो सही है, कानून अपने हाथ में लिया है वो भी सही है, तेजाब डाल दिया आंख में वो भी सही है। लेकिन ये यहाँ पे आप लोगों का व्यू पॉइंट सामने आज इसके आना बहुत ज़रूरी है कि आप लोग इस पे क्या सोचते हैं कि क्या इस तरह की जो चीज़ उन तैंतीस कैदियों के साथ में की गई कानून को अपने हाथ में लेकर पुलिस ने जो कदम उठाया, ankhfodwa kand जब हुआ, क्या ये सही था? तो कमेंट्स आप अपने बताइएगा, हम आपके कमेंट्स भी देखेंगे, आप उनका कोशिश करेंगे उनका जवाब भी दे पाएँ। तो अगले टॉपिक आपके लिए हम ऐसे ही लेकर आते रहेंगे। आप अपने कोई टॉपिक्स हैं वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही हमारी जो पूरी सीरीज़ है इसके करीबन 40 एपिसोड्स अभी तक हो चुके हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। हम बहुत सारे भारत के इसी तरह के जो एपिसोड्स जो केसेस होते हैं जिनके बारे में लोगों को कम पता है, उसके बाद हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज के जो ऑपरेशंस होते हैं, मिलिट्री ऑपरेशंस होते हैं, कई सारे कॉन्स्पिरेसीज जो हमारे भारत की सेंसिटिव केसेस हैं, इनके ऊपर वीडियोस लेकर आते हैं और बहुत सी ऐसी चीज़ें उसमें आपको बताते हैं जो नई होती हैं, जो आपको नहीं पता होती। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वो भी ज़रूर जाकर देखिएगा। अपने टॉपिक्स आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम भी आपके लिए और वीडियोज़ लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।